ये है एटीन्थ question number, है ना। One plus two plus three up to n is less than two n plus one whole square by eight. ये R.D.SHarma का example 31 है। R.D.SHarma class eleventh new edition जो है, क्योंकि एडिशन चेंज होते रहते हैं तो एडिशन में क्वेश्चन भी आगे पीछे हो सकता हो। फिलहाल ये मेरे पास जो एडिशन है जिसको देख करके हम आपको बता रहे हैं, इसमें 2021 लिखा हुआ है, तो 2021 एडिशन में ये example 31 है। देखो इनइक्वलिटी का क्वेश्चन है, ठीक है। तो पहले तो वही तरीका स्टेप वन लेते हैं। हमने क्या कहा स्टेप वन में, for n is equal to one, one के लिए टेस्ट करते हैं। अब नियमतः एल एच एस की वैल्यू लेस देन होनी चाहिए आर एच एस से, आर एच एस बड़ा होना चाहिए, यही तो कह रहे हैं ना। तो यानी कि एल एच एस क्या आएगा, एल एच एस वन आएगा ना। देखो बहुत लोग बताते हैं एन को वन यहाँ रख दीजिए, यहाँ नहीं रखा जाता है। वन का मतलब वन स्टेप, टू का मतलब टू स्टेप, थ्री का मतलब थ्री स्टेप, ये ध्यान रखिएगा। और आर एच एस में एन को वन लिखिए, तो एन को वन लिखेंगे क्या आएगा, two plus one, two plus one का होल स्क्वायर बाई एट, यानी कि नाइन बाई एट। अब बताओ ये वन से बड़ा है कि नहीं है भाई, ये इसको देखो ध्यान से, तो one whole number one by eight आएगा ना, तो वन से बड़ा है ना, तो इसका मतलब one is less than nine by eight आ रहा नहीं आ रहा, ये वैल्यू बड़ी है। So it is true, so it is true for n is equal to one, यानी वन के लिए तो सही है, जो स्टेटमेंट लिखा है वो सही है। फिर हम क्या करेंगे, के के लिए इसको सही मान लेते हैं। अब इसको हम सही मान लेते हैं कि let it is true for n is equal to k, यानी हम टेस्टिंग नहीं करेंगे, हम ये मान लेंगे सही है। मतलब एल एच एस में एन को के रखेंगे, आर एच एस में के रखेंगे और मान लेंगे जैसा दिया है वो सेटिस्फाई कर रहा है। यानी ये क्या हो जाएगा, one plus two plus three up to so on plus k is less than two k plus one whole square by eight, ये सही है। अब स्टेप थ्री चूंकि इनइक्वलिटी में थोड़ा गड़बड़ है, ठीक है, इनइक्वलिटी में हम एल एच एस लेके नहीं चल, चल, चल सकते हैं, यहाँ एक लफड़ा होता है। क्या लफड़ा होता है, होता क्या है, जैसे टू लेस देन एट है, ठीक है, और मेरी अगर ज़रूरत पड़े तो अगर इस एट को नाइन भी कर दे तो हम अब सही बोल रहे हैं ना, अगर हमें ज़रूरत पड़े इसको नाइन करना पड़ जाए तो हम कर सकते हैं, क्योंकि अगर एट टू लेस देन एट है तो टू लेस देन नाइन भी होगा, तो ये काम हम कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए हमको एल एच एस और आर एच एस दोनों को लेके चलना पड़ेगा। तो देखिए for n is equal to k plus one के लिए हम करेंगे कैसे, ध्यान से समझिएगा, देखो ध्यान से। अब हम for n is equal to k plus one करेंगे कैसे, सावधान।
आप कह रहे हो ये चीज लेस देन इसके है, है ना। अगर n को k प्लस वन लिखोगे तो आपको k प्लस वन तक इसको ले जाना पड़ेगा और इसके पहले k आएगा, यानी k के बाद क्या आएगा, k प्लस वन। अगर यहां पर दोनों तरफ मैं k प्लस वन प्लस कर दूं तो क्या कोई दिक्कत आएगी? यानी कि मैं यहां कर दूं one plus two plus three up to so on, k तक तो आपने लिखा ही है और यहां लेस देन लिखा है आपने क्या, टू के प्लस वन का होल स्क्वायर बाई एट। अरे भाई अगर यहां पर एक के प्लस वन हम प्लस कर दें इधर और के प्लस वन इधर कर दें तो क्या इनइक्वलिटी का साइन चेंज हो सक हो जाएगा? नहीं होगा। यानी कि ये चीज तो आपकी पी के प्लस वन आ गई, नहीं आ गई। अब वो चीज क्या आनी चाहिए, वो चीज आनी चाहिए अगर n को k प्लस वन लिखते हैं तो ये क्या बन जाएगा, अगर n को रखो जरा k प्लस वन तो ये two k plus one plus one ऊपर आएगा ना, मतलब टू के प्लस थ्री। तो एक्चुअली में अगर इसको सॉल्व करके टू के प्लस थ्री का होल स्क्वायर बाई एट कर दो, ये चीज सॉल्व करके, और आप कह दो कि ये जो चीज है ना वो टू के plus three whole square by eight से छोटी है, तो आपका स्टेटमेंट सही होगा नहीं होगा, हो जाएगा ना। तो इसको कैलकुलेट करते हैं जरा, ठीक है। मतलब अब आप कहेंगे आपने तो लेस देन लिख दिया, लिख दिया ना, लेकिन ये अभी हम अपने आप लिख दिया, दोनों तरफ के प्लस वन लिख दिया। अब हम दिखाएंगे ये चीज़, ये चीज़ आ रही कि नहीं आ रही है। देखो ध्यान से, ये क्या है, one plus two plus so on plus k plus k plus one is less than eight लिया एलसीएम, तो ये क्या आएगा, टू के प्लस वन का whole square plus eight k plus one by eight. सही कहा मैंने। मैं इसको केवल कैलकुलेट करके यहां तक पहुंचाना चाहता हूं, ये इसके लेस है कि नहीं है, ठीक है। आगे देखिए, इसको थोड़ा कैलकुलेट करिए तो इधर आएगा आपका one plus two plus three up to, अरे ये तो थ्री तक लिखो फोर तक लिखो कोई दिक्कत नहीं है, up to k plus k plus one is less than, देखिए इसको खोलते हैं हम, तो ये आ जाएगा आपका क्या बनेगा, ये <clears throat> ये बनेगा four k square plus one plus four k plus eight k plus one plus eight by eight, लिख सकते हैं इसको। देखिए तो one plus two plus three up to k plus k plus one का whole square is less than, ये है फोर के स्क्वायर प्लस आठ चार बारह के प्लस नाइन अपान एट, तो आ गया one plus two plus three up to k plus k plus one, ये होल स्क्वायर कहाँ से आ गया, इज लेस देन, ये क्या लिखा है, अगर इसको ध्यान से देखें ये किस चीज़ का होल स्क्वायर लिखा है, ये टू के प्लस थ्री का होल स्क्वायर लिखा हुआ है, टू के प्लस थ्री का होल स्क्वायर बाई एट लिखा हुआ है।
अब देखो आपको चाहिए क्या, जरा ध्यान से समझिएगा, यहीं पर लफड़ा फंसा हुआ है। ये आपको चाहिए two k plus one plus one का होल स्क्वायर चाहिए ना, यही लिखा है कि नहीं लिखा है? इसको खोलो जरा, टू के प्लस वन आएगा, two k plus two plus one आएगा, यही लिखा है ना। यानी कि L H S R H S से लेस हो रहा नहीं हो रहा है। इसका मतलब क्या हुआ कि ये स्टेटमेंट ट्रू है for, so it is true, so यानी इसको चाहो तो लिख सकते हो लेस देन, इसको ऐसे लिख सकते हो two k plus one plus one का होल स्क्वायर ऐसे लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। तो आप लिखेंगे so it is true, so it is true for n is equal to k plus one also, so it is true for all the values of n। इसका मतलब ये जो स्टेटमेंट है वो हर वैल्यू के लिए सही होता है। एक चीज और, जैसे आपको two k plus three whole square चाहिए, ठीक लिख दिया आपने, आपको चाहिए होता टू के प्लस फोर और है टू के प्लस थ्री, तो देखिए ध्यान से, अगर मैं इसको टू के प्लस फोर लिख देता तो भैया क्या ये अभी भी बड़ा होता कि नहीं होता? भाई देखिए यहाँ टू के प्लस थ्री है, मान लेते आपको टू के प्लस फाइव चाहिए और बड़ी वैल्यू चाहिए, तो इसको अगर इससे ज़्यादा बड़ी कर देंगे वैल्यू तो तभी भी तो लेफ्ट, लेफ्ट हैंड साइड से बड़ी वैल्यू होगी ना, नहीं होगी। जैसे कि आपको हमने भी क्या कहा कि फाइव लेस देन एट चाहिए और हमको यहाँ नाइन चाहिए, तो अगर मैं इसको नाइन कर दूं अपने आप तभी तो फाइव से ये लेस, फाइव से, फाइव से लेस होगा। ठीक है जी, आप अगर रिक्वायरमेंट हो तो इनइक्वालिटी में ऐसा कर सकते हैं। ठीक है, तो ये है question number 18 and R D Sharma example number 31।